आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, our question is which principle of management insists workers should be encouraged to develop and carry out their plans for development? Explain that principle. आपको इस क्वेश्चन में ये बताना है कि कौन सा principle management का इंसिस्ट करता है वर्कर्स को कि वो लोग एनकरेज होने चाहिए। किस चीज़ के लिए एनकरेज होने चाहिए? डेवलप करने में और कैरी आउट करने में। किस चीज़ को? अपने प्लान्स को डेवलपमेंट के लिए। आपको वो वाला principle क्या करना है? एक्सप्लेन करना है। तो एनकरेज किसमें किए जाते हैं? तो वो आपका principle है principle ऑफ इनिशिएटिव। ठीक है, कौन सा principle है? Principle of initiative. ये किसने दिया था? फेयोल ने दिया था। ठीक है, अब हम लोग ये देख लेते हैं कि आपका जो ये वाला principle है इसमें क्या आ जाता है। ठीक है, अंडर this principle इसमें क्या होता है? सक्सेसफुल मैनेजमेंट, जो एक सक्सेसफुल मैनेजमेंट होता है, ठीक है, successful management provides an opportunity. वो क्या प्रोवाइड करता है? वो प्रोवाइड करता है एक अच्छी अपॉर्चुनिटी। ठीक है, वो एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है। किसको प्रोवाइड करता है? अपने एम्प्लॉइज को प्रोवाइड करता है, जो उसके एम्प्लॉइज होते हैं। टू सजेस्ट न्यू वेज, मतलब जो उसके एम्प्लॉइज हैं वो जितने भी आपके न्यू वेज होते हैं वो सजेस्ट करते हैं, या अगर उनके पास कोई आइडियाज होते हैं या फिर एक्सपीरियंस होता है, ठीक है, वो लोग सजेस्ट करते हैं ऑफ वर्क। किस चीज़ का? वर्क का। कोई भी न्यू वे, कोई भी आइडिया, एक्सपीरियंस वो लोग सजेस्ट करते हैं। फेयोल का मानना है कि जो आपके एम्प्लॉयज़ होते हैं, ठीक है, जो किसी कंपनी के एम्प्लॉयज़ होते हैं, they should be encouraged, उन्हें एनकरेज करना चाहिए। ठीक है, अगर हम उन्हें बढ़ावा देंगे, हर चीज़ में, हर चीज़ में आगे करेंगे तो क्या होगा, उन्हें अच्छा लगेगा, वो कंपनी को अपना मानेंगे। ठीक है, वो कंपनी को अपना मांगे, मानेंगे और इनिशिएटिव लेंगे किस चीज़ में, जो भी हम लोग उनको वर्क देंगे। ठीक है, in the work assign to them, हम जो भी उन्हें असाइन करेंगे वर्क, वो उसमें क्या करेंगे, इंटरेस्ट लेंगे।
तो आपका आंसर होगा principle of initiative. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।